नमस्कार आप देख रहें, CID News और मैं हूँ आपके साथ जोती करनोचिया आए नज़र डालते हैं, खबर की ओर हमेर पोड जिले में कक्षा पाश में पढ़ने वाले 10 साल के बालक के सपने में आए भगवान राम तो फिर उसने दफ्ती से बना डाला राम मंदिर का मनभवन मौडल जिसके बाद जिले भर में हो रही है जबालक की चर्चा जी हाँ, देखने में एकदम असली राम मंदिर जैसा दिख रहा है या मौडल देखे एकदम असली जैसा दिख रहा या राम मंदिर का वो मौडल है जिसे कक्षा पाश में पढ़ने वाले 10 साल के बच्चे आदर्श शर्मा ने बनाया है इस मौडल को बनाने की प्रेणना उससे सपने में मिली थी उसके सपने में भगवान राम जी आये थे बस तभी उसने राम मंदिर का मौडल बनाने की ठानी और फिर दख्ती से राम मंदिर की मौडल बना डाला मौडल बनाने वाले आदर्श शर्मा ने बताया की दस साल के नन्हे रामभक्त ने घर पर ही बना डाला हूबहू राम मंदिर का मॉडल दरसल हमीरपूर जिला मुख्याले के रमेडी मुहले के रहने वाले विश्नु शर्मा मेहनत मजदूरी करके अपने परिवार का पालंग पोशन करते हैं उनका दस साल का बेटा आदर शर्मा शहर के एक स्कूर में कक्षा पाश में पड़ता है कर्मा संकर्विसकर्मा बाबा जी आपके महले में बच्चे ने राम मंदिर का निर्मार किया है दप्ती से बनाया है क्या कुछ कहना चाहेंगा तो कैसा लग रहा है आप लोग इसका सभी लोग इसका सायोग किया और आज उसकी कपना पूरी होगा इत्मार मंदिर बना लिए तो कैसा लग रहा है आप लोगों को मंदिर बहुत अच्छा लग रहा है हम चाहेंगे कि और अच्छे हां साफ करें बेहत गरीब घर के बच्चे आदर शर्मा ने राम मंदिर का मॉडल बनाने के ठानी तो उसके परिवार में उसकी हर संभव साहिता की है उसकी दादी ने कि कैसे उसने या मॉडल बनाया है और उन्होंने उसकी क्या मदद की है अब आपके हां राम मंदिर का बनाया हुआ है रफ्टी से क्या कुछ कहेंगे आप हम यह कहना चाहिए कि बच्चे को थोड़ी से समझ में आया कि भगवान राम महां अध्या में बिराज रहें तो उस बनाने के बाद फिर यह हुआ कि चलो इसको को सोचा सब्सक्राइब बच्चे ने इसको बड़ी मेहनत करके दप्ती से अफैबी को लगाया लाइट लगाई इसमें और काफी मतलब मेहनत करिए उसने अपने हिसाब से कितने में पढ़ता है बच्चा बच्चा 5 में पढ़त इस मॉडल को बच्चे ने सिर्फ दफ्ती और फैवी कोल की मदद से बना दिया इसके अंदर लाइट भी लगाई गई जो रात में मनमोहग देखता है बच्ची की मा ने बताया कि बच्ची की इच्छा देखकर उन्होंने उसकी मदद की फिर बच्चे ने मनमोहग राम मंदिर का मॉडल बना दिया इस खबर में बस इतना ही बने रहे CID News के साथ